नमस्ते दोस्तों, मैं Suman sharma आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Suman Education hub में। एक कमेंट्स मैंने रिसीव किया था अपूर्व कुमार जी का। सबसे पहले मैं उन्हें thanks देना चाहती हूँ कमेंट्स करने के लिए। कमेंट्स उनका ये था कि बाइक के शोरूम की अकाउंटिंग को कैसे प्रॉपरली मेंटेन करना है, ये उनकी क्वेरी थी। तो आज का जो डिस्कशन है एंड आज का जो टॉपिक है वो इसी पे होने वाला है कि कैसे हमें बाइक के शोरूम की अकाउंटिंग को प्रॉपरली मेंटेन करना है Tally Prime में, वो आज मैं आपको बताने वाली हूँ, डिटेल में बताने वाली हूँ एंड स्टेप बाय स्टेप में आपको बताने वाली हूँ। तो वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, स्टार्टिंग टू एंड वीडियो को वॉच कीजिएगा, सो that अगर आप भी किसी बाइक के शोरूम में वर्किंग हैं तो आप भी प्रॉपरली बाइक के शोरूम की अकाउंटिंग को मेंटेन कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एंड आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है मेरी आप सभी लोगों से, अगर आप फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे आए हैं एंड न्यू व्यूवर हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कर दीजिए एंड जितना हो सकता है उतना मेरे चैनल को आप शेयर कीजिए। आप मेरे चैनल को अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर कर सकते हैं, अपने अराउंड पीपल में शेयर कर सकते हैं एंड उन सभी लोगों को शेयर कर सकते हैं जो Tally Prime सीखना चाहते हैं एंड अकाउंट्स का वर्क सीखने में इंटरेस्टेड हैं। आप उन सभी लोगों को मेरे चैनल को शेयर कर सकते हैं। साथ ही बेल आइकन प्रेस करना ना भूलिएगा, इससे इन फ्यूचर जो भी वीडियोस मैं अपलोड करूँगी उसकी नोटिफिकेशन आपको साथ के साथ मिलती रहेगी। एंड Tally से रिलेटेड, अकाउंट से रिलेटेड किसी भी टाइप की कोई भी कंफ्यूजन है आप मुझे कमेंट्स कर सकते हैं, डेफिनेटली उसका सोल्यूशन एंड रिप्लाई मैं आपको दूंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि कैसे हमें Tally Prime में बाइक के शोरूम की अकाउंटिंग को मेंटेन करना है, वो देख लेते हैं।
Tally Prime ओपन कर लेते हैं एंड सबसे पहले हम क्रिएट कर लेंगे कंपनी। तो मैं यहाँ पे जो कंपनी का नेम है वो बाइक शोरूम कंपनी नेम दे रही हूँ। इस टाइप से आप अपने कंपनी का नेम दे सकते हैं, जो भी आपके कंपनी का नेम है। एंड उसके बाद आपको एड्रेस फिल करना है कंपनी का। आप अपना एड्रेस जो है कंपनी का डिटेल में फिल कर लीजिए। उसके बाद जो नेक्स्ट ऑप्शन आपको मिलेगा स्टेट, स्टेट सेलेक्ट कर लीजिए। एंड उसके बाद कंपनी से रिलेटेड सारे कॉन्टैक्ट डिटेल आपको फिल करना है। एंड उसके बाद देखिए फाइनेंशियल ईयर बिगनिंग फ्रॉम, तो आप कंपनी कब से मेंटेन करना चाह रहे हैं अकाउंटिंग, वो डेट आपको फिल करनी है। इस टाइप से सारे ऑप्शंस को यस कर लीजिए अपने अकॉर्डिंग। उसके बाद आपको ये विंडो शो होगा जहाँ पे कि आपको कॉन्फ़िगरेशन करना है। तो यहाँ पे देखिए इन्वेंट्री के नीचे एक ऑप्शन आपको इनेबल बैचेस, इस ऑप्शन को आपको यस करना है। क्यों यस करना है? क्योंकि जो आप बाइक शोरूम का अकाउंटिंग मेंटेन करने वाले हैं उसमें जो आप बाइक परचेस करने वाले हैं उसका एच एस एस कोड होता है, तो वो बैच वाइज हमें मेंटेन करना होता है, इसलिए इस ऑप्शन को हमें यस करना होगा। एंड जी एस टी डिटेल, इस ऑप्शन को एंटर प्रेस करके सारे ऑप्शंस को आप फिल कर लीजिए। तो इस टाइप से हमने कंपनी क्रिएट कर लिया एंड कॉन्फ़िगरेशन भी कर लिया। अब चलिए कुछ बेसिक्स लेजर की रिक्वायरमेंट हमें होगी इस अकाउंटिंग को मेंटेन करने के लिए, तो उन सारे लेजर्स को हम क्रिएट कर लेते हैं। सबसे पहले हम क्रिएट करेंगे उन पार्टी के लेजर जिन पार्टी को हम सेल करने वाले हैं। तो मैंने यहाँ पे क्रिएट किया है शिव मोटर, जिनको हम सेल करने वाले हैं। अब इसको हम अंडर लेंगे सन्ड्री डेटर्स के and maintain bill by bill yes कर देंगे। आप स्टेट सेलेक्ट कर लीजिए, लोकल पार्टी है इसलिए मैंने दिल्ली सेलेक्ट किया है। देन रजिस्ट्रेशन टाइप में रेगुलर एंड इसका जीएसटी नंबर फिल करते हुए इस टाइप से आपको अपने पार्टी का लेजर क्रिएट कर लेना है।
एक और हम पार्टी का लेजर क्रिएट करने वाले हैं जिनको कि हम सेल करेंगे आदित्य मोटर्स। ये अंडर सन्ड्री डेटर्स में लेंगे क्योंकि जिनको हम सेल करते हैं उनका जो लेजर्स हम क्रिएट करते हैं अंडर सन्ड्री डेटर्स में करते हैं। ये देखिए इंटरस्टेट पार्टी है, राजस्थान की पार्टी है, इसलिए हमने राजस्थान लिया है। जीएसटी नंबर फिल कर लेंगे। स्टेप सेकेंड लेजर भी हमने क्रिएट कर लिया है। अब चलिए उन पार्टी का लेजर हम क्रिएट कर लेते हैं जिन पार्टी से हम परचेस करने वाले हैं। तो मैंने यहाँ पे क्रिएट किया है अंजलि मोटर्स बाइक शोरूम, इनसे हम परचेस करने वाले हैं। जिनसे हम परचेस करते हैं उनका हम लेजर क्रिएट करते हैं अंडर सन्ड्री क्रिएटर्स। सारी डिटेल आप फिल आउट कर लीजिए पार्टी से रिलेटेड। एंड उसके बाद देखिए आपको यहाँ पे एड्रेस का ऑप्शन शो होगा, तो यहाँ एड्रेस फिल कर लीजिए, स्टेट सेलेक्ट कर लीजिए पार्टी का। एंड इसके बाद रजिस्ट्रेशन टाइप में regular and GST number fill out करते हुए इस टाइप से आपको लेजर क्रिएट कर लेना है। चलिए एक और लेजर हम क्रिएट कर लेते हैं। यहाँ पे मैं क्रिएट कर रही हूँ सेकेंड लेजर जिनसे हम परचेस करने वाले हैं, दीपक मोटर बाइक कंपनी। इसको हम रखेंगे अंडर सन्ड्री क्रिएटर्स में क्योंकि हम इनसे परचेस करने वाले हैं। एड्रेस फिल कर लीजिए। एड्रेस फिल करने के बाद स्टेट आप कर लीजिए सेलेक्ट, अगर लोकल पार्टी है तो दिल्ली, और जो भी स्टेट है आप सेलेक्ट कर सकते हैं। हमारी महाराष्ट्र की पार्टी है इसलिए महाराष्ट्र सेलेक्ट करेंगे। जीएसटी नंबर फिल कर लेंगे। एंड इस टाइप से हमने दोनों लेजर्स को क्रिएट कर लिया है। अब हम क्रिएट कर लेते हैं लेजर सेल्स वाला। सेल्स का लेजर हम क्रिएट करेंगे अंडर सेल्स अकाउंट। एंड यहाँ पे टाइप ऑफ सप्लाई में गुड्स रख लीजिए। इसी टाइप से हम परचेस वाला भी लेजर क्रिएट कर लेते हैं। अंडर हम रखेंगे परचेस अकाउंट। एंड यहाँ पे देखिए टाइप ऑफ सप्लाई में गुड्स रख लीजिए। इस टाइप से हमने सेल एंड परचेस वाला लेजर क्रिएट कर लिया है। अब हम क्रिएट कर लेते हैं टैक्स वाला लेजर। तो सबसे पहले हम क्रिएट कर लेंगे आईजीएसटी, इसको अंडर ड्यूटी एंड टैक्सेस में रखेंगे। जीएसटी एंड इंटीग्रेटेड टैक्स क्योंकि आईजीएसटी का हम क्रिएट कर रहे हैं। एंड उसके बाद हम क्रिएट कर लेते हैं सीजीएसटी वाला लेजर। अंडर हमें रखना है ड्यूटी एंड टैक्सेस में and GST and central tax, क्योंकि सीजीएसटी का क्रिएट कर रहे हैं इसलिए सेंट्रल टैक्स। इसके बाद इसी टाइप से हमें एसजीएसटी वाला क्रिएट कर लेना है ड्यूटी एंड टैक्सेस के अंडर में रखते हुए। तो इस टाइप से हमने टैक्स वाले लेजर भी क्रिएट कर लिए हैं। अब हम लेजर क्रिएट कर लेते हैं फाइनेंस कंपनी का। देखिए जब आप बाइक शोरूम की अकाउंटिंग को मेंटेन करते हैं तो वहाँ से कुछ लोग जब आपसे बाइक परचेस करते हैं तो उसका फाइनेंस भी कराते हैं, फाइनेंस कराते हैं, इंस्टॉलमेंट के थ्रू उसकी पेमेंट करते हैं। तो जो आप फाइनेंस कंपनी से पेमेंट रिसीव करने वाले हैं, इसीलिए आपको फाइनेंस कंपनी अकाउंट की रिक्वायरमेंट होगी। अंडर आप रखेंगे बैंक अकाउंट के, क्योंकि आप जो पेमेंट रिसीव करने वाले हैं फाइनेंस से अपने बैंक अकाउंट में रिसीव करेंगे, इसलिए हम इसको अंडर बैंक अकाउंट के रखेंगे। एंड अब हम क्रिएट कर लेते हैं बैंक अकाउंट का लेजर। तो मैं यहाँ पे क्रिएट कर रही हूँ एसबीआई बैंक का लेजर। तो आपको अपने बैंक का नेम टाइप कर लेना है एंड अंडर रखेंगे बैंक अकाउंट। बैंक अकाउंट से रिलेटेड सारी डिटेल आप फिल आउट कर लीजिए, account number, IFS code, bank name सारा चीज़ आप फिल आउट करके बैंक का जो लेजर है वो क्रिएट कर लेंगे। तो देखिए इस टाइप से हमने सारे जो लेजर्स थे वो क्रिएट कर लिए हैं। तो चलिए अब हम क्रिएट कर लेते हैं इन्वेंट्री स्टॉक ग्रुप। तो देखिए स्टॉक ग्रुप क्यों क्रिएट करना है, क्योंकि आप जो बाइक का Showroom Accounting मेंटेन कर रहे हैं वहाँ पे आप डिफरेंट डिफरेंट कंपनी के बाइक्स रखते हैं, तो उन सारे बाइक्स को मेंटेन करने के लिए आपको स्टॉक ग्रुप की रिक्वायरमेंट होगी। क्योंकि जो आप बाइक्स रखते हैं उसमें बजाज के भी बाइक्स होते हैं एंड बजाज के बहुत सारे बाइक्स के नेम होते हैं, तो उसी को मेंटेन करने के लिए हम यहाँ पे बजाज का ग्रुप हमने क्रिएट किया है। सेकेंड हम हीरो का ग्रुप क्रिएट कर रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए जो हमने बजाज का ग्रुप क्रिएट किया था लिस्ट ऑफ ग्रुप में आपको शो हो रहा है। अब यहाँ पे हमने हीरो का ग्रुप क्रिएट कर लिया, हीरो की जितनी भी बाइक्स होंगी हम इसके अंडर में रखेंगे। एंड इसके बाद देखिए होंडा वाला जो है स्टॉक ग्रुप मैंने क्रिएट कर लिया है। अब होंडा की जितनी भी बाइक्स होंगी हम सारे बाइक्स को इसमें मेंटेन करेंगे। जैसे जैसे आप देखिए स्टॉक ग्रुप क्रिएट करते जा रहे हैं आपको सारा स्टॉक ग्रुप शो होते जा रहा है। इसी टाइप से हम सुजुकी का क्रिएट कर लेते हैं। देखिए लिस्ट ऑफ ग्रुप्स में ऐड होते जा रहा है जो भी हम क्रिएट करते जा रहे हैं। तो इसी टाइप से हमें सुजुकी का क्रिएट कर लेना है, अंडर प्राइमरी में रखते जाना है आपको। इस टाइप से आपके जितने भी बाइक्स के ग्रुप्स हैं आप क्रिएट कर सकते हैं। अब चलिए उसके बाद हम क्रिएट कर लेते हैं स्टॉक आइटम। तो यहाँ पे जो बाइक्स हैं उनके हमें नेम क्रिएट करने हैं। तो जब हम सेल एंड परचेस करेंगे तो इन सारे नेम्स का हम यूज़ करेंगे। सबसे पहले मैं यहाँ पे क्रिएट कर रही हूँ बजाज पल्सर 125 नियोन। तो इसको देखिए अंडर आपको किस में रखना है, लिस्ट ऑफ ग्रुप देखिए जो हमने क्रिएट किया था इसीलिए क्रिएट किया था। ये जो बाइक है बजाज की है तो बजाज के अंडर में हम इसको रखेंगे। एंड उसके बाद देखिए यूनिट्स का ऑप्शन शो हो रहा है, एल्ट सी प्रेस करके आप यहाँ पे यूनिट्स क्रिएट कर लीजिए। आप पीसेस भी क्रिएट कर सकते हैं एंड नंबर भी क्रिएट कर सकते हैं, अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे नंबर का जो है यूनिट क्रिएट किया है। एंड उसके बाद देखिए एडिशनल डिटेल में आपको शो हो रहा है मेंटेन इन बैचेस। तो देखिए मैंने जो स्टार्टिंग में आपको बताया था कॉन्फ़िगरेशन हमने किया था, वहाँ पे मेंटेन इन बैचेस इन्वेंट्री में यस किया था, इसी ऑप्शन के लिए यस किया था। अब जब हम अकाउंटिंग मेंटेन करेंगे बाइक शोरूम का तो यहाँ पे हमें बैचेस वाइज मेंटेन करना होता है इसका अकाउंट, इसलिए इस ऑप्शन को यस कर देंगे। एंड जीएसटी को ऑप्शन को यस करते हुए डिस्क्रिप्शन में आप टाइप कर लीजिए जो भी आपका जो बाइक का नेम है आप डिस्क्रिप्शन में टाइप कर सकते हैं, Bajaj Pulsar 125 neon and H S N code, जो भी इस बाइक का एच एस एन कोड है वो H S N code type कर लेंगे आप। एंड उसके बाद देखिए आपको यहाँ पे टैक्सिबिलिटी में टैक्सेबल रखना है एंड जो भी इसका टैक्स रेट है वो आप फिल कर लेंगे। तो बाइक पे 28% टैक्स रेट है। टाइप ऑफ सप्लाई में गुड्स रखते हुए इस टाइप से आपको बाइक का जो नेम है वो क्रिएट कर लेना है। सेकेंड लेजर हम क्रिएट कर रहे हैं बजाज का जो सेकेंड बाइक का जो नेम है वो हम क्रिएट कर लेते हैं बजाज पल्सर 220F, अंडर हम रखेंगे बजाज के। एंड यूनिट्स में आपको नंबर सेलेक्ट कर लेना है। Maintain in batches yes and GST applicable and GST detail में यस प्रेस कर लीजिए। डिस्क्रिप्शन में आपको जो प्रोडक्ट का नेम है वही एज इट इज़ टाइप कर लेना है, बजाज पल्सर।
टू ट्वेंटी एफ कर लीजिए। एंड एच एस एन कोड जो है इसका, इस प्रोडक्ट का वो आपको कर लेना है, टैक्सेबिलिटी में टैक्सेबल। एंड उसके बाद देखिए जो जीएसटी टैक्स रेट है इसका 28% है। टाइप ऑफ सप्लाई में गुड्स सेलेक्ट कर लेना है। इसी टाइप से बजाज का एक और हम नेम क्रिएट कर लेते हैं, बजाज पल्सर 150। इसको हमें अंडर रखना है बजाज के। यूनिट्स में हम नंबर रख लेंगे and maintain in batches yes, GST applicable applicable and GST detail में यस प्रेस करना है। डिस्क्रिप्शन में जो आपका आइटम का जो नेम है वो एज इट इज़ आपको टाइप कर लेना है, बजाज पल्सर 150। इस प्रोडक्ट का जो एच एस एन कोड है वो आपको यहाँ पे टाइप कर लेना है। एंड इसके बाद देखिए टैक्सेबिलिटी में आपको टैक्सेबल रख लेना है 28%। बाइक पे जीएसटी अप्लाई होता है तो 28% अप्लाई करते हुए इस लेजर को हम क्रिएट कर लेंगे। एंड उसके बाद देखिए अब हम क्रिएट कर लेते हैं होंडा का। तो यहाँ पे मैं जो होंडा का बाइक नेम है होंडा एक्टिवा सिक्स जी क्रिएट कर रही हूँ। अंडर हमें होंडा के रखना है, इसीलिए हमने देखिए स्टॉक ग्रुप क्रिएट किया था। ये होंडा का बाइक है इसलिए हमें अंडर होंडा के रख लेना है। यूनिट्स में आप नंबर रख लीजिए, मेंटेन बैचेस में यस कर लेना है, जीएसटी एप्लीकेबल में applicable and set alter GST में यस प्रेस करना है। सारी डिटेल आपको फिल करनी है। डिस्क्रिप्शन में जो प्रोडक्ट का नेम है वही आप टाइप कर लीजिए, इसका एच एस एन कोड आपको टाइप कर लेना है। एंड टैक्सेबिलिटी में टैक्सेबल 28% बाइक पे जो रेट है वो अप्लाई है, इसलिए आपको 28% इसके ऊपर अप्लाई कर लेना है टैक्स। टाइप ऑफ सप्लाई में आपको रख लेना है गुड्स। इस टाइप से हमने होंडा एक्टिवा सिक्स जी का जो है लेजर क्रिएट कर लिया है। सेकेंड हम होंडा शाइन का लेजर क्रिएट कर लेते हैं। अंडर हम रखेंगे होंडा के, क्योंकि ये होंडा की बाइक है। यूनिट्स में आप नंबर रख लीजिए, मेंटेन इन बैचेस यस कर लेना है, जीएसटी एप्लीकेबल एप्लीकेबल होगा। डिस्क्रिप्शन में जो इसका प्रोडक्ट का नेम है वो कर लीजिए, एचएसएन कोड एंड टैक्सेबिलिटी में टैक्सेबल 28% इस पर आपको जीएसटी रेट फिक्स कर लेना है। टाइप ऑफ सप्लाई में गुड्स। इसी टाइप से होंडा की एक और बाइक का हम क्रिएट कर लेते हैं, होंडा डियो। अंडर हमें होंडा के रखना है, यूनिट्स आपको नंबर रखना है, maintain batches yes, GST applicable तो यस। यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में आपको जो प्रोडक्ट का नेम है वो रख लेना है। एंड उसके बाद आपको इस पर एच एस एन कोड जो है वो करना है, टैक्सेबिलिटी कर लेना है टैक्सेबल एंड 28% आपको इस पर टैक्स अप्लाई कर लेना है। इस टाइप से देखिए हमने होंडा का क्रिएट कर लिया। अब हम क्रिएट कर लेते हैं हीरो के बाइक्स के नेम। तो यहाँ पे हीरो स्प्लेंडर प्लस में क्रिएट कर रही हूँ। अंडर हमें रखना है हीरो के, क्योंकि ये हीरो की बाइक है इसलिए हमें अंडर स्टॉक ग्रुप में हीरो रखना है। यूनिट्स में नंबर रख लीजिए, मेंटेन बैचेस में यस एंड यहाँ पे जीएसटी एप्लीकेबल यस करके सारी डिटेल आप यहाँ पे फिल कर लीजिए। डिस्क्रिप्शन में आपको प्रोडक्ट का name, HSN code, taxable and यहाँ पे 28% टैक्स अप्लाई कर लेना है आपको। टाइप ऑफ सप्लाई में गुड्स रख लीजिए। इसी टाइप से हीरो बाइक की एक और हम नेम क्रिएट कर लेते हैं, Hero Pulsar Pro I three S का मैं जो लेजर है वो क्रिएट कर रही हूँ। अंडर हमें रखना है हीरो के, क्योंकि ये जो बाइक है हीरो कंपनी के है इसलिए हमें अंडर स्टॉक में हीरो रखना है। यूनिट्स में आपको नंबर रख लेना है and maintain in batches yes एंड यहाँ पे जीएसटी डिटेल फिल आउट कर लेनी है। डिस्क्रिप्शन में आप जो प्रोडक्ट का नेम है वो रख लीजिए। एचएसएन कोड आपको रखना है। टैक्सेबिलिटी में टैक्सेबल एंड 28% इसके ऊपर टैक्स अप्लाई कर लेना है। टाइप ऑफ सप्लाई में गुड्स रख लीजिए। इसी टाइप से हीरो के जितने भी बाइक्स ही आपको लेजर क्रिएट करनी है आप क्रिएट कर सकते हैं। तो देखिए हमने यहाँ पे सारे स्टॉक का लेजर क्रिएट कर लिया, स्टॉक ग्रुप्स को क्रिएट कर लिया, लेजर्स क्रिएट कर लिए। अब चलिए हम बाइक शोरूम की अकाउंटिंग को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे बेसिक्स लेजर कंप्लीट हो चुके हैं। तो अब स्टार्ट करते हैं हम अकाउंटिंग की एंट्रीज को करेंगे स्टार्ट। एंट्री स्टार्ट करने से पहले एक बेसिक्स हम समझ लेते हैं। देखिए कोई भी अगर बिजनेस स्टार्ट होता है, बाइक शोरूम हो गया या फिर कोई भी बिजनेस हो गया, बिजनेस स्टार्ट करने के लिए बिजनेसमैन को उसमें कैपिटल लगाना होता है, इन्वेस्टमेंट करनी होती है। वो कैश के थ्रू भी इन्वेस्ट कर सकता है, अपने कैपिटल में फिक्स असेट्स के थ्रू भी इन्वेस्ट कर सकता है, उसमें मशीनरी के थ्रू भी इन्वेस्ट कर सकता है। तो सबसे पहले हम एंट्री करेंगे जिसमें कि हम बिजनेस स्टार्ट कर रहे हैं, अकाउंटिंग को स्टार्ट कर रहे हैं। तो सबसे पहले हम उसमें कैपिटल इन्वेस्ट करेंगे। बिजनेसमैन जो होता है वो कैपिटल इन्वेस्ट करता है, तो कितना वो कैपिटल इन्वेस्ट कर रहा है कैश के थ्रू या फिर मशीनरी के थ्रू, उसकी एंट्री हम करेंगे। तो सबसे पहले जो एंट्री हम करेंगे रिसिप्ट की एंट्री करेंगे। यहाँ पे डेट आप चेंज कर लीजिए, जिस भी डेट में जो बिजनेसमैन है, जो आपका ऑनर है कंपनी का, वो यहाँ पे जो कैपिटल लगा रहा है उसकी हम एंट्री करेंगे। एल्ट सी प्रेस करके आपको कैपिटल का अकाउंट क्रिएट कर लेना है। कैपिटल का अकाउंट आप क्रिएट करेंगे अंडर कैपिटल अकाउंट के अंडर में। अब देखिए कैपिटल अकाउंट यहाँ पे क्रेडिट हो जाएगा, यहाँ पे करेंट बैलेंस आपको जीरो शो हो रहा है। अब सपोज कीजिए जो कंपनी का ऑनर है उन्होंने थर्टी लैक्स रुपीज़ इन्वेस्ट किया है कैश में, तो thirty lakhs rupees capital account credit हो जाएगा। एंड डेबिट क्या होगा, cash account, cash account thirty lakhs से डेबिट हो जाएगा। चलिए यहीं से गो टू में हम जाते हैं एंड बैलेंस शीट ओपन कर लेते हैं एंड देख लेते हैं जो हमने एंट्री की है उसका इम्पैक्ट क्या होता है। तो देखिए जो हमने एंट्री की थी कैपिटल अकाउंट यहाँ पे थर्टी लैक्स रुपीज़ आपको शो हो रहा है। तो देखिए जो बिजनेस हमने स्टार्ट किया है, जो अकाउंटिंग हमने स्टार्ट की है, उसमें जो कैपिटल अकाउंट है थर्टी लैक्स रुपीज़ का पूंजी हमारे बिजनेस में आ गया है। अब ये जो थर्टी लैक्स रुपीज़ है हम अपने बिजनेस को रन करने के लिए यूज़ कर सकते हैं, परचेस करने के लिए यूज़ कर सकते हैं, अपने बिजनेस को मेंटेन करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। सबसे पहले हम परचेस करेंगे, तो परचेस करने के लिए आप डेट सेलेक्ट कर लीजिए एंड सप्लायर्स इनवॉइस नंबर जो है वो आपको यहाँ पे फिल कर लेना है। डेट फिल कर लीजिए जिस डेट में आप परचेस कर रहे हैं, पार्टी का अकाउंट नेम आप सेलेक्ट कर लीजिए जिस पार्टी से आप परचेस कर रहे हैं। तो हम यहाँ पे परचेस कर रहे हैं दीपक मोटर बाइक शोरूम से हम परचेस कर रहे हैं, जो कि देखिए महाराष्ट्र की पार्टी है, इंटर स्टेट पार्टी है। परचेस लेजर में आपको परचेस सेलेक्ट कर लेना है। अब उसके बाद देखिए नेम ऑफ आइटम में आपको यहाँ पे अब सेलेक्ट करना है कौन सी बाइक आप परचेस कर रहे हैं। तो सबसे पहले हम बाइक जो परचेस कर रहे हैं बजाज पल्सर 125 नियोन परचेस कर रहे हैं। आइटम पे एंटर प्रेस करते ही आपको list of active batches show होगा। तो यहाँ पे देखिए न्यू नंबर पे हमें क्लिक करना है। बाइक का एच एस एस कोड होता है तो एच एस एस कोड जो है आपको यहाँ पे फिल कर लेना है।
फिल करने के बाद आप क्वांटिटी फिल करेंगे। देखिए एक एच एस एस नंबर से सिर्फ एक ही बाइक होती है तो क्वांटिटी आपको वन ही रखनी है। एंड यहाँ पे आप रेट सेलेक्ट कर सकते हैं जितने रेट से आपने परचेस किया है। अगर आपने सेम बाइक और परचेस की है तो न्यू नंबर पे क्लिक कीजिए। न्यू नंबर पे क्लिक करने के बाद एच एस एस कोड जो है वो आपको यहाँ पे टाइप कर लेना है। एंड यहाँ पे जो क्वांटिटी है वन ही होगी क्योंकि एक एच एस एस से एक ही बाइक होती है। तो इस टाइप से आपको न्यू नंबर करते जाना है। आपने जितनी क्वांटिटी परचेस की है उतने टाइप से आपको ऐड करते जाना है। सेकेंड बाइक का लेजर हम यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। होंडा एक्टिवा सिक्स जी हमने परचेस किया है। न्यू नंबर पे आपको क्लिक करना है एंड बाइक का जो एच एस एस कोड है वो आपको फिल कर लेना है। क्वांटिटी में आपको यहाँ पे वन रख लेना है एंड जो भी इस बाइक का रेट है वो आप यहाँ पे रेट फिल कर लेंगे। और भी अगर आपने क्वांटिटी परचेस की है तो न्यू नंबर पे क्लिक करके आप उसका जो कोड है वो फिल कर लीजिए। क्वांटिटी में आपको वन ही रखना है क्योंकि एक एच एस एस से एक ही बाइक होती है। रेट फिल कर लीजिए। इस टाइप से देखिए हमने दो बाइक्स परचेस कर ली हैं। और भी अगर आपने बाइक परचेस की है तो इस टाइप से वन बाय वन ऐड करते जाइए। थर्ड बाइक हमने परचेस की है, न्यू नंबर में आप इसका कोड डाल दीजिए। क्वांटिटी में आपको वन रख लेना है एंड रेट आप यहाँ पे फिल कर लीजिए कितने रेट के अकॉर्डिंग आपने परचेस किया है। और भी क्वांटिटी आपने परचेस की है तो न्यू नंबर पे आप क्लिक करके ऐड कर सकते हैं। हमने यहाँ पे सिर्फ एक ही बाइक परचेस की है। अब देखिए जो पार्टी हमारी थी इंटर स्टेट थी, इसलिए हम इस पर आई जी एस टी अप्लाई करेंगे। आई जी एस टी अप्लाई करने के बाद यहाँ पे आपको एंटर प्रेस कर लेना है। तो देखिए जो हमारा जो इनवाइस है वो रेडी हो चुका है परचेस वाला। तो जब भी आप परचेस करेंगे इस टाइप से आपको परचेस करना है। अब यहाँ पे मैं राउंड ऑफ का लेजर क्रिएट कर ले रही हूँ क्योंकि जो हमारा इनवाइस का अमाउंट है वो राउंड ऑफ में नहीं है, इसलिए हमें यहाँ पे राउंड ऑफ का लेजर क्रिएट कर लेना है अंडर इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के। टाइप ऑफ लेजर में आपको इनवाइस राउंडिंग कर लेना है। राउंडिंग मेथड में नॉर्मल राउंडिंग रख लेना है एंड राउंडिंग लिमिट में वन करते हुए इस टाइप से आपको राउंडिंग वाला लेजर क्रिएट कर लेना है। अब देखिए जो हमारा इनवाइस है four thirty one three forty five का राउंड ऑफ में हो चुका है। तो इस टाइप से आपको परचेस की एंट्री करनी है। प्रिंट पे क्लिक करना है, करेंट पे क्लिक करेंगे हम एंड करेंट पे क्लिक करने के बाद प्रीव्यू पे क्लिक करना है। प्रीव्यू पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे एफ फोर प्रेस करेंगे तो आपका इनवाइस जूम हो जाएगा। देखिए ऊपर आपको अपने कंपनी का जो नेम है वो शो होगा एंड नीचे जिससे आपने बिलिंग की है, जिससे आपने बिल परचेस किया है उसका डिटेल शो होगा। नीचे आप डिस्क्रिप्शन ऑफ गुड्स में देख सकते हैं तीन आइटम है टोटल। बजाज पल्सर की आपको देखिए नीचे जो एच एस एस कोड है वो शो हो रहा है। क्वांटिटी आपको दो शो होगी एंड दोनों के लिए आपको यहाँ पे बैचेस नंबर शो होंगे। सेकंड जो होंडा एक्टिवा है इसके नीचे भी आपको दो बैचेस नंबर शो हो रहे हैं एंड यहाँ पे देखिए हीरो के नीचे आपको एक बैचेस नंबर शो हो रहा है। तो इस टाइप से आपका प्रिंट प्रीव्यू शो होगा जो आप परचेस करने वाले हैं। अब देखिए हमने परचेस कर लिया। अभी हमने इंटर स्टेट से परचेस किया, अब हम लोकल स्टेट से परचेस वाली एंट्री कर लेते हैं। डेट आप सेलेक्ट कर लीजिए वाउचर का जिस डेट में आप परचेस कर रहे हैं। सप्लायर का इनवाइस नंबर आपको रख लेना है। पार्टी अकाउंट नेम आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है जिस पार्टी से आप परचेस करने वाले हैं। तो हम यहाँ पे देखिए अब लोकल पार्टी से परचेस कर रहे हैं जो कि दिल्ली की पार्टी है।
एंड परचेज लेजर में परचेज सेलेक्ट कर लेना है आपको। नेम ऑफ आइटम में आपको सेलेक्ट कर लेना है जो भी आप प्रोडक्ट है, जो भी बाइक आप इनसे परचेस कर रहे हैं वो सेलेक्ट कर लीजिए। तो यहाँ पे देखिए ये फ्रेश एंट्री है, इसलिए आपको न्यू रेफरेंस लेना है। एंटर प्रेस करने के बाद जो बाइक का एच एस एस कोड है वो आप डाल लीजिए। एंड देन क्वांटिटी आपको वन रखनी है क्योंकि एक एच एस एस नंबर से एक ही बाइक होती है। यहाँ पे रेट आपको फिल आउट करना है। और अगर क्वांटिटी आप परचेस कर रहे हैं तो न्यू नंबर सेलेक्ट कर लीजिए एंड यहाँ पे आपको कोड नंबर डाल लेना है। एंड इसके बाद देखिए क्वांटिटी आप डाल लीजिए, रेट डाल दीजिए। एंड इसके बाद सेकेंड अगर कंपनी का आप बाइक परचेस कर रहे हैं तो उस बाइक का आपको लेजर सेलेक्ट कर लेना है। एंड देखिए आपको यहाँ पे ऑलरेडी एक शो हो रहा है क्योंकि हमने ऑलरेडी परचेस किया हुआ है। यहाँ पे न्यू नंबर पे आपको क्लिक करना है क्योंकि आप न्यू परचेस करने वाले हैं। एच एस एस कोड डाल दीजिए बाइक का। एंड उसके बाद आपको यहाँ पे क्वांटिटी वन रखनी है एंड रेट सेलेक्ट कर लीजिए जितने रेट से आप परचेस कर रहे हैं। और परचेस कर रहे हैं तो न्यू नंबर पे क्लिक कर दीजिए। एंड उसके बाद आपको यहाँ पे बाइक का कोड नंबर डाल देना है, क्वांटिटी वन रख लेनी है, रेट फिल कर लेना है। और भी अगर आप कंपनी का बाइक परचेस कर रहे हैं तो वन बाय वन स्टेप से आप सेलेक्ट करते जाएंगे। अब हम और परचेस करने वाले हैं। यहाँ पे हम परचेस कर रहे हैं बजाज पल्सर 150। न्यू नंबर पे आपको रखना है क्योंकि हमने अब से पहले परचेज नहीं किया है, ये फ्रेश एंट्री है इस, इस बाइक की। यहाँ पे आपको एच एस एस कोड डाल देना है, क्वांटिटी आपको डाल देनी है, रेट आपको डाल देना है इस बाइक का। एंड और भी परचेस कर रहे हैं क्वांटिटी तो न्यू नंबर पे आप क्लिक कीजिए एंड यहाँ पे जो कोड है वो डाल दीजिए। क्वांटिटी आपको वन रखनी है, रेट रख लेना है जिस रेट से आप परचेस कर रहे हैं। तो इस टाइप से हमने टोटल थ्री बाइक्स परचेस की हैं, थ्री मॉडल्स की बाइक परचेस की हैं। C G S T, S G S T आपको अप्लाई करना है। देखिए आपका जो इनवाइस है राउंड में नहीं है तो राउंड ऑफ वाला लेजर हम यहाँ पे यूज़ करेंगे। अब आपका जो इनवाइस आप देख सकते हैं राउंड ऑफ में हो चुका है। अब इसका प्रिंट प्रीव्यू देख लेते हैं। प्रिंट पे क्लिक करना है, करेंट पे एंड देन प्रीव्यू पे आपको क्लिक करना है। यहीं से आप एफ फोर प्रेस करेंगे तो आपका इनवाइस जूम हो जाएगा एंड आप अपने इनवाइस को रीड कर सकते हैं, स्टडी कर सकते हैं, देख सकते हैं कि कैसा ये प्रिंट शो हो रहा है। देखिए आपको ऊपर अपने कंपनी का नेम शो होगा एंड नीचे उस कंपनी का नेम शो होगा जिस कंपनी से आप परचेस कर रहे हैं। Total number of three item हमने इनसे परचेस की है। होंडा शाइन की देखिए दो बाइक परचेस की है तो नीचे होंडा शाइन के नीचे आपको दो बैचेस नंबर शो हो रहे हैं अलग अलग। एंड उसी टाइप से आपको हीरो पैशन प्रो का शो हो रहा है। तो इस टाइप से आप प्रिंट प्रीव्यू एनालाइज कर सकते हैं, देख सकते हैं कि कैसा आपका प्रिंट प्रीव्यू आ रहा है। हमने यहाँ पे देख लिया कि आपको inter state and local party से कैसे परचेस करना है। अब हम देख लेते हैं सेल आपको कैसे करना है। राइट हैंड साइड पे आपको सेल वाला वाउचर सेलेक्ट कर लीजिए, डेट आप सेलेक्ट कर लीजिए वाउचर का जिस डेट में आप बिलिंग कर रहे हैं। पार्टी का अकाउंट नेम आपको यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है जिस पार्टी को आप सेल कर रहे हैं। तो हम यहाँ पे सेल कर रहे हैं आदित्य मोटर को जो कि इंटर स्टेट पार्टी है। देखिए राजस्थान की पार्टी है। अब यहाँ पे देखिए सेल्स लेजर में आपको सेल्स सेलेक्ट करना है, नेम ऑफ आइटम में वो बाइक सेलेक्ट करनी है जो बाइक आप सेल कर रहे हैं। तो हम यहाँ पे सेलेक्ट कर रहे हैं बजाज पल्सर 125 नियॉन। जैसे ही आप आइटम पे क्लिक करेंगे देखिए आपको यहाँ पे लिस्ट ऑफ एक्टिव बैचेस में दो आपको शो हो रहे हैं, ये दोनों अवेलेबल हैं। आप किसी भी एक को सेलेक्ट कर सकते हैं, जिसको भी आप सेल करना चाहते हैं आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। एंड सेलेक्ट करने के बाद देखिए क्वांटिटी आपको वन ही रखनी है, रेट आप रख सकते हैं अपने अकॉर्डिंग जिस रेट पे आपको सेल आउट करना है। तो यहाँ पे हम रेट जो है एटी थाउजेंड रख लेते हैं इस बाइक के लिए। अगर आपको सेम बाइक का और क्वांटिटी सेल करना है तो आप वहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं जाके, हमें एक ही सेल करना था। अब सेकेंड हम बाइक यहाँ पे सेलेक्ट कर लेते हैं। सेकेंड बाइक सेलेक्ट करेंगे तो देखिए आपको यहाँ पे बैचेस शो हो रहे हैं, तो आप बैचेस सेलेक्ट कर लीजिए एंड क्वांटिटी आपको वन रखनी है। यहाँ पे हम होंडा एक्टिवा सिक्स जी सेल कर रहे हैं, क्वांटिटी आपको वन रखनी है, रेट हम रख लेते हैं seventy five thousand. And suppose कीजिए सेम मॉडल हमें दो क्वांटिटी सेल करनी है तो यहाँ पे हमें फिर से सेलेक्ट करना होगा H S S code bike का। सेलेक्ट करने के बाद आप क्वांटिटी रख लीजिए। देखिए हमने दो बाइक सेल की है होंडा एक्टिवा सिक्स जी। अब इसके बाद हम थर्ड बाइक सेलेक्ट कर लेते हैं। देखिए हमारे पास थर्ड बाइक के लिए थ्री पीसेस अवेलेबल हैं, आप यहाँ पे देख सकते हैं बैचेस आपको शो हो रहे हैं। तो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिए किस बैच का बाइक आप सेल करना चाहते हैं। क्वांटिटी आपको वन ही रखना है क्योंकि एक बैच का एक ही बाइक होता है। एंटर प्रेस करने के बाद आप इस पर रेट रख लीजिए, जितने रेट का आपको सेल करना है वो रेट आपको यहाँ पे फिक्स कर लेना है। तो हम यहाँ पे इस बाइक के लिए रख लेते हैं नाइन्टी थाउजेंड। तो नाइन्टी थाउजेंड का रेट हमने रख लिया है। इस टाइप से हमने बिलिंग जो है वो कर ली है। इसके ऊपर हमें आई जी एस टी अप्लाई करना है क्योंकि ये जो इंटर स्टेट पार्टी थी इसलिए हमें इस पर आई जी एस टी अप्लाई करना है। अब देखिए जो इनवाइस है वो हमारा कंप्लीट हो चुका है सेल वाला। तो सेल का इनवाइस आपको इसी टाइप से बनाना है बैचेस सेलेक्ट करते हुए। एंड अब देखिए देख लेते हैं इसका प्रिंट प्रीव्यू। प्रिंट पे क्लिक करेंगे एंड देन करेंट पे क्लिक करना है आपको, प्रीव्यू पे क्लिक कर लेते हैं। यहीं से आपको एफ फोर प्रेस करना है, आपका इनवाइस जूम हो जाएगा। तो देखिए आपको यहाँ पे शो हो रहा है, सबसे ऊपर आपको अपनी कंपनी का नेम शो होगा एंड नीचे देखिए कंसाइनी का नेम शो होगा जिस पार्टी को आप बिलिंग कर रहे हैं। डिस्क्रिप्शन ऑफ गुड्स में आपको थ्री बाइक्स के नेम शो हो रहे हैं with batches number. So in this way आपको सेल इनवाइस का प्रिंट प्रीव्यू देख लेना है।
अब देखिए हमने पार्टी को सेल कर दिया है। पार्टी जो हमें पेमेंट करती है कुछ अमाउंट कैश के थ्रू करती है एंड कुछ अमाउंट पार्टी हमें नेफ्ट के थ्रू करती है। तो उसकी एंट्री हमें कैसे करनी है, रिसिप्ट वाउचर सेलेक्ट कर लीजिए एंड डेट सेलेक्ट कर लीजिए किस डेट में आप पेमेंट रिसीव कर रहे हैं। उसके बाद देखिए पार्टी का नेम आपको सेलेक्ट कर लेना है क्रेडिट साइड में आदित्य मोटर्स। अब पार्टी हमें डेढ़ लाख रुपीज़ जो है वो कैश के थ्रू दे रही है। अगेंस्ट रेफरेंस में आपको वो इनवाइस सेलेक्ट कर लेना है। अगेन आपको क्रेडिट करना है सेम पार्टी को, आदित्य मोटर्स को। देखिए करेंट बैलेंस में आपको शो हो रहा है two five nine six hundred. तो इतने अमाउंट का पार्टी ने हमें नेफ्ट किया है तो two five nine six hundred ले लीजिए, अगेंस्ट रेफरेंस में एडजस्ट कर लीजिए। एंड उसके बाद डेबिट आपको क्या करना है, कैश। देखिए कैश के थ्रू हमने कितना रिसीव किया था, वन लाख फिफ्टी थाउजेंड हमने कैश के थ्रू रिसीव किया था। अगेन आपको डेबिट क्या करना है, अपने बैंक को करना है, एस बी आई बैंक को, जिसमें कि आप जो है नेफ्ट या फिर आर टी जी एस रिसीव करने वाले हैं two five nine six hundred का। बैंक से रिलेटेड डिटेल आप फिल कर लीजिए यहाँ पे।
एंड देखिए आपको यहाँ पे एन ई एफ टी या फिर R T G S show होगा, तो यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेना है जो भी आपने रिसीव किया है। तो इस टाइप से आपको एक ही एंट्री में एंट्री पास कर लेनी है। यहाँ आप नरेशन में लिख सकते हैं, नरेशन में रिमार्क कर सकते हैं सो that आपको इन फ्यूचर रिमेंबर रहेगा। तो नरेशन में आप लिख दीजिए कि cash receipt 1.5 lakh and date आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं। एंड उसके बाद आपने जो नेफ्ट या फिर R T G S receive किया है 259600 का, तो आप यहाँ पे मेंशन कर दीजिए कि नेफ्ट या फिर R T G S 259600 कितने डेट को आपने रिसीव किया था वो। तो एक ही वाउचर में हमने देखिए कैश भी रिसीव कर लिया है एंड एन ई एफ टी भी रिसीव कर लिया है। तो आपको तब ये करना है जब आप सेम डेट में, हमने सेम डेट में कैश भी रिसीव किया है एंड सेम डेट में हमने नेफ्ट भी रिसीव किया है। तो इस टाइप से आपको एंट्री करनी है। अगर पार्टी से कुछ अमाउंट आप कैश में रिसीव कर रहे हैं, कुछ अमाउंट आप बैंक में रिसीव कर रहे हैं, तो इस टाइप से आपको उसकी एंट्री पास करनी है। अब चलिए हम सेकेंड सेल की एंट्री देख लेते हैं, जिसमें कि जो कस्टमर है आपसे परचेस करता है bike and 100% cash payment कर देता है, उसकी एंट्री आपको कैसे करनी है। सेल वाउचर सेलेक्ट कर लीजिए। सेल वाउचर सेलेक्ट करने के बाद आप डेट सेलेक्ट कर लीजिए किस डेट में आप जो है सेल कर रहे हैं। कैश वाउचर आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है एंड कैश सेलेक्ट करने के बाद देखिए पार्टी डिटेल्स में आपको यहाँ पे ध्यान देना है। यहाँ पे आप उस पर्सन का जो है नेम टाइप करेंगे जिस पर्सन को आप बिलिंग कर रहे हैं। सपोज कीजिए कोई आपसे परचेस करने आता है और वो कहता है कि जो इनवॉइस है वो हमारे नाम पे कीजिए, तो आपको क्या करना है, सिंपली जो बायर्स नेम है यहाँ पे आपको उस पर्सन का नेम टाइप कर लेना है and consignee ship to, ship to में भी उसी पर्सन का नेम आपको टाइप कर लेना है एंड एंटर प्रेस कर लेना है। आप स्टेट सेलेक्ट कर लीजिए, दिल्ली का है या फिर कहाँ का है वो स्टेट सेलेक्ट कर लीजिए, अनरजिस्टर्ड कर लीजिएगा। एंड उसके बाद यहाँ पे आपको सेल्स लेजर में सेल्स करना है एंड नेम ऑफ आइटम में बाइक का जो नेम है वो आपको सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे जो हम बिलिंग कर रहे हैं हीरो पैशन प्रो की कर रहे हैं। आपको देखिए क्वांटिटी 2 अवेलेबल शो हो रहा है। सबसे लास्ट वाला आइटम में आपको 0 शो हो रहा है क्योंकि इसकी बिलिंग हम कर चुके हैं तो इसलिए ये अवेलेबल नहीं है, इसलिए यहाँ पे आपको 0 शो हो रहा है। तो जो अवेलेबल है वो बैचेस आप सेलेक्ट कर लीजिए, क्वांटिटी 1 ही सेलेक्ट कर सकते हैं आप क्योंकि एक बैचेस की एक ही बाइक होती है। एंड उसके बाद आपको रेट अप्लाई कर लेना है। तो यहाँ पे देखिए अब हमें टैक्स अप्लाई करना है, जैसे कि हम लोकल में सेल कर रहे हैं तो C G S T, S G S T apply करना है। सो देखिए इस टाइप से हमारा इनवॉइस कंप्लीट हो गया है। 1,02,400 रुपीज़ का इनवॉइस बना है। अगर आप इसका प्रिंट प्रीव्यू देखना चाहते हैं तो प्रिंट प्रीव्यू देखने के लिए हमें प्रिंट पे जाना है एंड then current पे क्लिक करेंगे। उसके बाद हमें प्रीव्यू पे आना है। यहीं से आप एफ फोर प्रेस करेंगे तो आपका इनवॉइस जो है वो जूम हो जाएगा। अब आप यहाँ पे एक चीज़ देखेंगे, सबसे ऊपर आपको अपने कंपनी का नेम शो होगा एंड कंसाइनी नीचे ship to and bill to में उस पर्सन का नेम आपको शो हो रहा है रमेश कुमार। जबकि हमने जो जो लेजर नेम सेलेक्ट किया था वो कैश सेलेक्ट किया था, बट जो हमने नीचे पार्टी बायर्स नेम में मैंने आपको बताया था उस पर्सन का नेम अगर आप टाइप कर देंगे तो इस टाइप से आपको बिल पे उस पर्सन का नेम टाइप हो जाएगा और प्रिंट होके आएगा। और नीचे आप देख सकते हैं डिस्क्रिप्शन ऑफ गुड्स में बाइक का नेम भी आएगा एंड बैचेस भी प्रिंट होके उस पर आता है। तो इस टाइप से अगर आप कैश में बिलिंग कर रहे हैं, हंड्रेड परसेंट कैश में रिसीव कर रहे हैं, तो इस टाइप से आपको उसकी बिलिंग करनी है। एक और हम करके देख लेते हैं। सेल का जो वाउचर है वो सेलेक्ट कर लीजिए, डेट सेलेक्ट कर लीजिए, पार्टी नेम में आपको कैश सेलेक्ट कर लेना है क्योंकि हम कैश में बिलिंग कर रहे हैं। एंड उसके बाद देखिए पार्टी डिटेल्स में आपको यहीं पे ध्यान देना है। पार्टी डिटेल्स में आपको बायर्स के जगह पे उस पर्सन का नेम टाइप करना है जो पर्सन आपसे बाइक परचेस कर रहा है। तो मैं यहाँ पे नंद कुमार कर देती हूँ और हम दिल्ली में लोकल पार्टी को कर रहे हैं तो दिल्ली सेलेक्ट कर दीजिए। इंटर स्टेट को हम कर रहे हैं, यहाँ पे गुजरात में कर रहे हैं तो गुजरात कर लेते हैं। एंड उसके बाद आप अनरजिस्टर्ड सेलेक्ट कर लीजिए या फिर कंज्यूमर सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद देखिए कंजाइनी शिप टू में भी आपको अगेन यहाँ पे उसी पर्सन का नेम टाइप करना है, नंद कुमार, जिसको हम बिलिंग कर रहे हैं। एंड उसके बाद अब आपको नेम ऑफ आइटम में उस बाइक का नेम सेलेक्ट करना है जो बाइक आप इनको सेल कर रहे हैं। तो हम इनको सेल कर रहे हैं हीरो पैशन प्रो सेल कर रहे हैं। देखिए हमने यहाँ पे टोटल थ्री बैचेस शो हो रहे हैं, बट आप देखेंगे ज़ीरो ज़ीरो शो हो रहा है, सिर्फ वन अवेलेबल शो हो रहा है। तो जो अवेलेबल है वो आप सेलेक्ट कर लीजिए एंड रेट अप्लाई कर लीजिए, कितने रेट पे आप इस बाइक को सेल आउट कर रहे हैं। तो हम यहाँ पे एटी थाउजेंड पे सेल आउट कर रहे हैं। उसके बाद हम इंटर स्टेट सेल कर रहे हैं कैश में, तो यहाँ पे इंटर स्टेट I G S T apply कर लेना है आपको। तो जो टोटल इनवाइस आप यहाँ पे देख सकते हैं one lakh two thousand four hundred का बना है। प्रिंट प्रीव्यू देख लेते हैं इसका, एफ फोर प्रेस कर लेंगे तो इनवाइस जूम हो जाएगा। अब आप देखेंगे ऊपर आपको अपने कंपनी का नेम शो होगा एंड नीचे जो है वहाँ पे आपको नंद कुमार शो हो रहा है। तो इस टाइप से आपको बिलिंग करनी है। अगर आप हंड्रेड परसेंट कैश में सेल करते हैं तो इस टाइप से आपको बिलिंग करनी होती है। एंड उस पर्सन का नेम भी आप टाइप कर सकते हैं, प्रिंट ले सकते हैं जो पर्सन आपसे परचेस कर रहा है। हंड्रेड परसेंट सेल बिल की अकाउंटिंग कैसे करनी है वो हमने देखा एंड फिफ्टी परसेंट कैश में एंड नेफ्ट में हमें सेल कैसे करना है उसकी बिलिंग हमने देखी। अब हम देख लेते हैं कि स्टॉक एनालाइज करना है तो गेटवे ऑफ टैली से यस प्रेस कर दीजिए। देखिए आपको यहाँ पे शो हो रहा है, डेट आप चेंज कर लेंगे तो आपको बजाज एंड होंडा की जो बाइक्स हैं वो अवेलेबल शो हो रही हैं। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, बजाज पे रहते हुए शिफ्ट प्लस एंटर प्रेस करेंगे तो उसके नीचे देखिए ओपन हो चुका है। इसी टाइप से होंडा पे आपको शिफ्ट प्लस एंटर प्रेस करना है। बजाज के नीचे आपको देखिए दो बाइक शो हो रही हैं एंड होंडा के नीचे आपको एक बाइक शो हो रही है जिनकी क्वांटिटीज़ आप देख सकते हैं। बजाज की जो क्वांटिटीज़ हैं टोटल थ्री शो हो रही हैं एंड होंडा की जो क्वांटिटी है टोटल टू शो हो रही हैं। यहीं से आपको कॉन्फ़िगर पे प्रेस करना है। देखिए show stock item with zero quantity in balance, इसको आप यस करेंगे तो आपके जितने भी स्टॉक आइटम है वो सारे आपको शो होंगे। देखिए हमें यहाँ पे शो हो रहा है हीरो, यहीं से आपको शिफ्ट प्लस एंटर प्रेस करना है। हीरो के नीचे की जो बाइक है वो भी आपको शो हो रही है।
बट देखिए यहाँ पे ज़ीरो वैल्यू है, इनका स्टॉक नहीं है, स्टॉक आउट हो चुका है, सेल हो चुका है, इसलिए अवेलेबल नहीं है। जो मैं हाईलाइट कर रही हूँ देखिए बजाज की थ्री अवेलेबल है एंड जो होंडा है उनकी टू बाइक्स अवेलेबल हैं। तो टोटल हमारे पास फाइव बाइक्स अवेलेबल हैं। तो इस टाइप से स्टॉक एनालाइज भी आप कर सकते हैं एंड किसी पर्टिकुलर बाइक का आपको स्टॉक देखना है वो भी आप कर सकते हैं। डी I S press करना है आपको गेटवे ऑफ टैली से। देखिए मैंने स्टॉक ओपन किया है बजाज पल्सर 125 नियोन। यहाँ पे इनवर्ड में आपको टू क्वांटिटी शो हो रहा है, हमने टू परचेस किया है, आउटवर्ड में वन शो हो रहा है, वन सेल किया है। तो टू परचेस किया है, वन सेल किया है और जो क्लोजिंग बैलेंस है वो वन बचा है। इसी टाइप से दूसरा हम ओपन कर लेते हैं। हीरो पैशन प्रो का मैंने देखिए स्टॉक आइटम ओपन किया है, इनवर्ड में थ्री शो हो रहा है एंड आउटवर्ड में थ्री शो हो रहा है, क्लोजिंग बैलेंस इसका ज़ीरो शो हो रहा है। इसी टाइप से और भी आइटम्स का और भी बाइक्स अगर आप करना चाहते हैं तो देखिए इस बाइक को हमने परचेज ही नहीं किया है, ना ही सेल किया है, तो यहाँ पे कुछ शो नहीं हो रहा है। इस टाइप से आप किसी भी बाइक का देख सकते हैं स्टॉक की कितना अवेलेबल है, कितना अवेलेबल नहीं है। देखिए यहाँ पे शो नहीं हो रहा है। इस टाइप से आप किसी भी बाइक का कर सकते हैं एनालाइज, स्टॉक एनालाइज करना है तो देखिए मैं यहाँ पे बजाज पल्सर 125 नियोन ओपन कर रही हूँ। इनवर्ड आपको टू शो हो रहा है, आउटवर्ड वन शो हो रहा है एंड क्लोजिंग बैलेंस यहाँ पे वन अवेलेबल शो हो रहा है। इस टाइप से अपने स्टॉक को आपको एनालाइज करना है। अब चलिए हम उसकी बिलिंग देख लेते हैं। अगर आप बाइक के शोरूम में वर्किंग हैं तो देखिए कुछ लोग जब बाइक परचेस करते हैं तो बाइक को फाइनेंस भी करवाते हैं, तो उसकी एंट्री हम देख लेते हैं। सेल वाउचर सेलेक्ट कर लीजिए, डेट सेलेक्ट कर लीजिए, पार्टी का नेम आपको सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे मैं पीयूष का जो है वो लेजर मैंने क्रिएट कर लिया है, अंडर सन्ड्री डेटर्स के मैंने क्रिएट किया है, जो कि ऐसे ही कोई लोकल पर्सन आते हैं हमसे एंड परचेस करते हैं, तो उसका मैंने लेजर अंडर कंज्यूमर में क्रिएट कर लिया है। तो अब हमें क्या करना है, सेल्स लेजर में सेल्स सेलेक्ट कर लेना है। नेम ऑफ आइटम में जो बाइक ये परचेस कर रहे हैं उस बाइक को आप सेलेक्ट कर लीजिए। तो, तो हम यहाँ पे सेल कर रहे हैं बजाज पल्सर 125 नियोन। अब यहाँ पे आपको बैचेस सेलेक्ट कर लेना है, क्वांटिटी सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद सेवेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ के रेट के अकॉर्डिंग हम सेल कर रहे हैं। और अगर बाइक हम सेल कर रहे हैं तो वो बाइक आप सेलेक्ट कर लीजिए, बैचेस सेलेक्ट कर लीजिए, क्वांटिटी एंड उसके बाद सेवेंटी फाइव रेट के अकॉर्डिंग हम सेल कर रहे हैं। अब उसके बाद आपको इस पर टैक्स अप्लाई कर लेना है। लोकल है तो लोकल अप्लाई कर लीजिए, इंटर स्टेट है तो आई जी एस टी अप्लाई कर लीजिए। हमारी जो अभी सेल हम कर रहे हैं लोकल पार्टी को कर रहे हैं, इसलिए हम इस पर C G S T, S G S T apply करेंगे। प्रिंट प्रीव्यू देख लेते हैं, प्रिंट पे जाते हैं, प्रीव्यू पे जाएंगे एंड यहीं से एफ फोर प्रेस करेंगे तो आपको देखिए शो होगा अपने जो हमारी कंपनी का डिटेल ऊपर शो हो रहा है, नीचे पीयूष का डिटेल शो हो रहा है। एंड डिस्क्रिप्शन ऑफ गुड्स में आप देख सकते हैं टू बाइक्स का, यहाँ पे बाइक्स के नीचे आप बैचेस जो कोड है वो इस पर प्रिंट होके आता है।
सो, इस टाइप से आपको बिलिंग करनी है। अगर कोई कस्टमर आता है या फिर कोई कंज्यूमर आता है तो इस टाइप से आप उसकी बिलिंग कर सकते हैं लेजर क्रिएट करके अंडर सन्ड्री डेटर्स में एंड कंज्यूमर के अंडर में रखते हुए आप उसका लेजर क्रिएट कर लीजिए एंड बिलिंग कर लीजिए। अब देखिए जब पार्टी हमें पेमेंट करेगी तो उसका हम जो है पेमेंट रिसीप्ट वाउचर में एंट्री करेंगे। क्रेडिट में हम पीयूष को सेलेक्ट कर लेंगे। करेंट बैलेंस यहाँ पे शो हो रहा है वन लाख नाइन्टी टू थाउजेंड। तो देखिए पीयूष ने यहाँ पे ninety two thousand rupees cash में पेमेंट किया है एंड वन लाख रुपीज़ का इन्होंने फाइनेंस करवाया है। तो अब हमें क्या करना है, क्रेडिट करना है पीयूष को नाइन्टी टू थाउजेंड से। अगेंस्ट रेफरेंस में आपको वो इनवाइस सेलेक्ट करना है जो इनवाइस आपने इनके अगेंस्ट बनाया था, उस इनवाइस को सेलेक्ट कर लीजिए। अब डेबिट क्या आपको करना है, कैश, क्योंकि हमने कैश रिसीव किया है। कितना किया है, नाइन्टी टू थाउजेंड रिसीव किया है। तो देखिए अब यहाँ पे पीयूष का बैलेंस आपको वन लाख रुपीज़ डेबिट में शो हो रहा है। तो आप यहाँ पे नरेशन में टाइप कर सकते हैं cash receive from Piyush and कितने अमाउंट का रिसीव हुआ है, नाइन्टी टू थाउजेंड का, किस डेट में रिसीव हुआ है, वो सारा आप यहाँ पे नरेशन में टाइप कर सकते हैं। अब हमने यहाँ पे देखिए नाइन्टी टू थाउजेंड जो कि हमने पीयूष से कैश में रिसीव कर लिया है एंड वन लाख रुपीज़ जो है वो हम फाइनेंस के थ्रू रिसीव करने वाले हैं। तो उसके लिए हमें एक एंट्री पास करनी होगी। यहीं पे रिसीव वाउचर में आप डेट सेलेक्ट कर लीजिए। डेट सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे क्रेडिट क्या करना है, थोड़ा सा आप ध्यान से इस एंट्री को देखिएगा। क्रेडिट करेंगे हम पीयूष के अकाउंट को। पीयूष का जो अकाउंट है वन लाख रुपीज़ से डेबिट था, तो यहाँ पे वन लाख रुपीज़ से हमें क्रेडिट करना है। एंड जैसे ही हम क्रेडिट करेंगे करेंट बैलेंस आप देखेंगे पीयूष का ज़ीरो हो जाएगा। उसके बाद अगेंस्ट रेफरेंस में आपको वो इनवाइस सेलेक्ट करना है, जो इनवाइस आपने पीयूष के लिए बनाया था उस इनवाइस को आप यहाँ पे एडजस्ट कर लेंगे। एंड उसके बाद आपको यहाँ पे डेबिट क्या करना है, डेबिट आप करेंगे फाइनेंस कंपनी अकाउंट को आपको यहाँ पे डेबिट करना है। जिस फाइनेंस अकाउंट कंपनी से पीयूष ने फाइनेंस करवाया है अपने बाइक को, उस फाइनेंस कंपनी को आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद आप टोटल वन लाख रुपीज़ से फाइनेंस कंपनी को डेबिट कर देंगे। तो देखिए फाइनेंस कंपनी का जो मैंने लेजर बनाया है, मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था, मैंने अंडर बैंक अकाउंट के अंडर में बनाया है, क्योंकि जो हम पेमेंट रिसीव करने वाले हैं फाइनेंस से अपने बैंक अकाउंट में रिसीव करेंगे। एंड देखिए यहाँ पे जो फाइनेंस कंपनी है वन लाख रुपीज़ से डेबिट हो गया है। अब आप देखेंगे पीयूष को हमने क्रेडिट क्यों किया है, क्योंकि पीयूष देगा, किसको देगा, फाइनेंस कंपनी को वन लाख रुपीज़ देगा। तो पीयूष फाइनेंस कंपनी को वन लाख रुपीज़ देगा और फाइनेंस कंपनी का आप यहाँ पे करेंट बैलेंस देख सकते हैं वन लाख रुपीज़ से डेबिट हो चुका है हमारे बुक्स में। अब हमें फाइनेंस कंपनी से वन लाख रुपीज़ लेना है। अब हमें पीयूष से कुछ लेना देना नहीं, पीयूष का जो अकाउंट है हमारे कंपनी में नील हो चुका है और फाइनेंस कंपनी अकाउंट का जो अकाउंट है वो वन लाख रुपीज़ से हमारे बैंक में डेबिट हो चुका है। तो अब पीयूष देगा फाइनेंस कंपनी को इंस्टॉलमेंट के थ्रू देगा, जितने का भी इंस्टॉलमेंट बनेगा, बट फाइनेंस कंपनी से हमें वन लाख रुपीज़ लेना है। तो अब यहाँ पे जो अकाउंट पीयूष का ख़त्म हो चुका है एंड फाइनेंस कंपनी का अकाउंट हमारे पास स्टार्ट हो चुका है। तो इस टाइप से आपको ये सेकेंड वाली एंट्री पास करनी है।
नरेशन में आप रिमार्क कर दीजिए इन डिटेल में कि वन लाख रुपीज़ जो है फाइनेंस कंपनी ने पीयूष के बिहाफ पे दिया है। अब उसके बाद हम जब पेमेंट रिसीव करेंगे फाइनेंस कंपनी से तो उसकी एंट्री हम रिसिप्ट वाउचर में करेंगे। अब आपको यहाँ पे डेट सेलेक्ट कर लेना है जिस डेट में आप फाइनेंस कंपनी से अपने बैंक अकाउंट में पैसे रिसीव करने वाले हैं बिहाफ ऑफ पीयूष के। अब यहाँ पे आपको क्रेडिट क्या करना है, फाइनेंस कंपनी अकाउंट। यहाँ पे one lakh rupees debit show हो रहा था तो वन लाख रुपीज़ हमें यहाँ पे क्या कर लेना है, क्रेडिट कर लेना है। एंड डेबिट क्या हो जाएगा, हमारा बैंक डेबिट हो जाएगा क्योंकि हमारा बैंक जो है वो रिसीव कर रहा है, तो जो रिसीव करता है वो डेबिट होता है। तो हमारे बैंक में पैसे आ रहे हैं one lakh rupees finance company account का। अब आप लेजर देखेंगे यहाँ पे ज़ीरो हो चुका है, करेंट बैलेंस आपको शो हो रहा है रेड कलर में ज़ीरो ज़ीरो करेंट बैलेंस। तो अब फाइनेंस कंपनी का भी अकाउंट हमारे पास नील हो चुका है क्योंकि जो बैलेंस था वन लाख रुपीज़ का हमने रिसीव कर लिया है। तो इस टाइप से आपको जो फाइनेंस के थ्रू हम सेल करते हैं बाइक उसकी एंट्री करनी है। कुछ पेमेंट हमने जो as a down payment ninety two thousand Piyush से हमने रिसीव किया था कैश में, एंड उसके बाद हमने जो है बैलेंस रिसीव कर लिया फाइनेंस कंपनी से। अब चलिए पीयूष का लेजर ओपन कर लेते हैं। लेजर ओपन करके थोड़ा सा स्टडी कर लेते हैं। यहाँ पे आप देखेंगे पीयूष का लेजर नील हो चुका है। सेल देखेंगे, सबसे पहले सेल की एंट्री शो होगी आपको वन लाख नाइन्टी टू थाउजेंड की। उसके बाद हमने रिसीव किया है कैश में ninety two thousand. And third वाली जो एंट्री आप देख सकते हैं फाइनेंस कंपनी से हमने वन लाख रुपीज़ जो है वो ट्रांसफ़र कर दिया पीयूष ने फाइनेंस कंपनी के अकाउंट में। सेम वे से हम ओपन कर लेते हैं फाइनेंस कंपनी का अकाउंट। आप देख सकते हैं फाइनेंस कंपनी का अकाउंट जो है वो भी नील हो चुका है। सबसे पहले एंट्री जो आपको शो हो रही है पीयूष के अकाउंट से वन लाख रुपीज़ ट्रांसफ़र हुआ था फाइनेंस कंपनी अकाउंट में। एंड देखिए सेकंड वाली एंट्री आपको रिसिप्ट की शो हो रही है जो कि हमने अपने बैंक में रिसीव किया वन लाख रुपीज़ का। तो फाइनेंस कंपनी का अकाउंट इस टाइप से नील हो चुका है। तो इस टाइप से हमें सिंपली सेल की एंट्री करनी है जिसमें कि हम पेमेंट रिसीव करते हैं कुछ कैश में as a down payment and कुछ पेमेंट हम रिसीव करते हैं फाइनेंस कंपनी के थ्रू। देखिए कुछ फाइनेंस कंपनी जो है वो हमसे चार्ज भी करती हैं, जो फाइनेंस चार्जेस होते हैं, जो प्रोसेसिंग चार्जेस होते हैं, अगर वो हमसे चार्ज करती हैं तो उसकी एंट्री हमें कैसे करनी है, एक वो वाली कंडीशन भी हम देख लेते हैं। ये तो पहली कंडीशन थी जिसमें कि सिंपली हमने कंपनी से, फाइनेंस कंपनी से पूरी अमाउंट रिसीव कर ली। अब सेकेंड वाली एंट्री देख लेते हैं जिसमें कि फाइनेंस कंपनी हमसे कुछ प्रोसेसिंग चार्जेस लेती है, उसकी कैसे एंट्री करनी है। एक और मैं आपको सेल का वाउचर पास करके दिखाती हूँ। तो यहाँ पे हम दीपक को सेल कर रहे हैं, नेम ऑफ आइटम आपको सेलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पे हम होंडा शाइन जो है वो सेल कर रहे हैं, क्वांटिटी वन सेल कर रहे हैं एंड आप यहाँ पे रेट सेल कर सकते हैं जो भी आप रेट सेल करना चाहते हैं। एंड उसके बाद और बाइक सेल कर रहे हैं तो और बाइक भी आप ले सकते हैं। हमने यहाँ पे एक ही बाइक सेल की है। एंड उसके बाद हम इस पर C G S T, S G S T apply करेंगे क्योंकि हम लोकल में सेल कर रहे हैं। टोटल इनवाइस आप यहाँ पे देख सकते हैं नाइन्टी सिक्स थाउजेंड का बना है।
अगर आपको प्रिंट प्रीव्यू देखना है तो मैंने आपको बताया है कि कैसे प्रिंट प्रीव्यू देखना है। अब यहाँ पे देखिए मैंने दीपक का लेजर ओपन कर लिया है। हमने जो सेल इनवाइस किया है इन्हें 96,000 का किया है। अब हम इनसे कैश में रिसीव कर रहे हैं 26,000, तो रिसिप्ट वाउचर में हम इसकी एंट्री करेंगे। क्रेडिट हमें क्या करना है, दीपक को करना है एंड 26,000 जो है हम कैश में रिसीव कर रहे हैं। अगेंस्ट रेफरेंस आपको सेलेक्ट कर लेना है जिस इनवाइस के अगेंस्ट आप रिसीव कर रहे हैं। एंड डेबिट आपको क्या करना है, कैश करना है, क्योंकि आप कैश के थ्रू 26,000 रिसीव कर रहे हैं। इस टाइप से हमने कैश की एंट्री कर ली। अब आप दीपक के लेजर में देखेंगे सेल हमने 96,000 का किया, रिसीव हमने कैश किया है 26,000। अब जो बैलेंस है 70,000 हम ये फाइनेंस के थ्रू रिसीव करने वाले हैं। एक और हम रिसिप्ट वाउचर पास करेंगे एंड डेट हम पास करेंगे। क्रेडिट हम क्या करेंगे, दीपक का जो लेजर है वो हम क्रेडिट करेंगे। तो यहाँ से आपको दीपक का लेजर सेलेक्ट कर लेना है। अब हम दीपक को क्रेडिट करेंगे, कितने से क्रेडिट करेंगे, जो बैलेंस है सेवेंटी थाउजेंड, सेवेंटी थाउजेंड से क्रेडिट करेंगे। अगेंस्ट रेफरेंस में आपको वो जो इनवाइस है वो सेलेक्ट कर लेनी है। अब हम यहाँ पे डेबिट क्या करेंगे, फाइनेंस कंपनी का अकाउंट डेबिट करेंगे। जिस फाइनेंस कंपनी से दीपक ने अपने बाइक का फाइनेंस करवाया है उस कंपनी को हमें यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। 70,000 से हम डेबिट कर देंगे फाइनेंस कंपनी अकाउंट को। अब आप यहाँ पे देखेंगे जो दीपक है वो क्रेडिट शो हो रहा है। क्रेडिट क्यों, क्योंकि दीपक देगा आप फाइनेंस कंपनी को एंड फाइनेंस कंपनी जो है हमारे बुक्स में डेबिट हो चुकी है। It means अब हमें किससे लेना है, अब हमें दीपक से नहीं लेना है, अब हमें लेना है फाइनेंस कंपनी अकाउंट से। तो इसलिए थोड़ा सा केयरफुली देखिएगा, जो हमने अभी एंट्री की है उसमें हमने दीपक को क्रेडिट किया है एंड फाइनेंस कंपनी अकाउंट को हमने डेबिट किया है। तो इस टाइप से आपको ये एंट्री पास करनी है। अब आप देखेंगे दीपक का अकाउंट आपको यहाँ पे नील शो हो रहा है, 96,000 से नील शो हो रहा है। दोनों साइड डेबिट एंड क्रेडिट दोनों साइड नील शो हो गया है। अब यहाँ पे हमें दीपक के अकाउंट से कुछ लेना देना नहीं है, अब हमें लेना है फाइनेंस कंपनी से 70,000 रुपीज़। अब जब हम फाइनेंस कंपनी से ये 70,000 रिसीव करेंगे तो रिसिप्ट वाउचर में आपको एंट्री पास करनी है। जो हम सिंपली एंट्री पास करते थे जहाँ पे कि फाइनेंस कंपनी हमसे प्रोसेसिंग चार्जेस नहीं लेती थी, तो उसका हम सिंपली 70,000 से क्रेडिट एंड हमारे बैंक को डेबिट कर देते थे। बट यहाँ पे हमसे फाइनेंस कंपनी जो है 1000 रुपीज़ जो है फाइनेंस चार्जेस ले रही है या फिर प्रोसेसिंग चार्जेस जो है वो हमसे ले रही है। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, हमें यहाँ पे क्रेडिट करना है 69,000 रुपीज़ एंड हमें अपने बैंक को डेबिट कर लेना है 69,000 रुपीज़ से, क्योंकि हम 69,000 रुपीज़ अपने बैंक में रिसीव कर रहे हैं। अब आपको यहाँ पे शो होगा फाइनेंस कंपनी अकाउंट में 1000 रुपीज़ अभी भी बैलेंस है, डेबिट साइड में शो हो रहा है। तो उसको एडजस्ट करने के लिए हमें एक एंट्री पास करनी होगी। तो जितना हमने फाइनेंस कंपनी से रिसीव किया है उतना ही हमें रिसिप्ट वाउचर में शो करना है। अब आप यहाँ पे दीपक का अकाउंट आपको पता है, आपने देख लिया है कि नील हो चुका है। सेल हमने किया था 96,000 का और दीपक ने हमें 26,000 रुपीज़ कैश में दे दिया एंड फाइनेंस कंपनी ने 70,000 रुपीज़ हमें देना है दीपक के बिहाफ पे। तो इस टाइप से आप दीपक का अकाउंट जो है वो एनालाइज कर सकते हैं। अब चलिए ओपन कर लेते हैं फाइनेंस अकाउंट कंपनी का लेजर। तो फाइनेंस अकाउंट कंपनी का लेजर आप देखेंगे तो आप सबसे पहली जो एंट्री देखेंगे, दीपक के अकाउंट से सेवेंटी थाउजेंड रुपीज़ जो है फाइनेंस अकाउंट में हो गया है डेबिट। और उसके बाद सेकेंड एंट्री देखिए, रिसिप्ट में सिक्सटी नाइन थाउजेंड हमें शो हो रहा है, हमने अपने बैंक में रिसीव किया है। यहाँ देखिए आपको one thousand rupees debit side में शो हो रहा है फाइनेंस अकाउंट कंपनी के लेजर में। तो अब हमें क्या करना है, एक एंट्री पास करनी होगी पेमेंट वाउचर में। तो पेमेंट वाउचर में हम एक एंट्री पास करेंगे। यहाँ पे आपको डेबिट क्या करना है, finance charges. L T C press करके आप इसका लेजर क्रिएट करेंगे अंडर इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के, क्योंकि जो फाइनेंस चार्जेस हम पे करने वाले हैं वो हमारे कंपनी के लिए अल्टीमेटली जो है इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस है। तो वन थाउजेंड रुपीज़ हमें डेबिट करना है एंड क्रेडिट क्या करना है, हमें फाइनेंस अकाउंट कंपनी को वन थाउजेंड रुपीज़ क्रेडिट करना है। अब आप यहाँ पे देखेंगे फाइनेंस अकाउंट कंपनी का क्रेडिट बैलेंस जो है वो जीरो हो चुका है। तो इस टाइप से आपको एंट्री पास करनी है जिस कंडीशन में अगर फाइनेंस कंपनी आपसे प्रोसेसिंग चार्जेस फीस लेती है तो इस टाइप से आपको उसकी एंट्री पास करनी है। एंड सिंपली जो हमने पहले एंट्री बताया जिसमें कि कंपनी जो फाइनेंस कंपनी है आपसे कोई चार्जेस नहीं करती है तो उसकी आपको कैसे एंट्री करनी है, वो दोनों एंट्रीज को हमने देखा। अब चलिए बैलेंस शीट में हम चल के एनालाइज कर लेते हैं। बैलेंस शीट में आप देखेंगे जो कैपिटल अकाउंट आपको शो हो रहा है थर्टी लैक्स रुपीज़ का कैपिटल अकाउंट शो हो रहा है, जो कि बिजनेसमैन ने कैपिटल इन्वेस्ट किया है। एंड करंट लाइबिलिटीज़ में आपको नाइन पॉइंट एट एट शो हो रहा है। प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में आप यहाँ पे देख सकते हैं। करेंट एसेट्स में आप देखेंगे आपको यहाँ पे शो हो रहा है, एंटर प्रेस करेंगे तो देखिए आपको यहाँ पे क्लोजिंग स्टॉक में शो हो रहा है वन एटी फाइव का हमारे पास जो है स्टॉक पड़ा है। एंड सन्ड्री डेटर्स में आप एंटर प्रेस करेंगे तो आपको देखिए यहाँ पे शो होगा। नीचे आप कैश इन हैंड देख सकते हैं, बैंक अकाउंट सारी डिटेल आपको शो होगी। And profit and loss account में आप एंटर प्रेस करेंगे तो आपको यहाँ पे शो होगा। परचेस अकाउंट में देखिए हमने जो परचेस किया था सेवन पॉइंट नाइन वन का हमने परचेस किया है अराउंड सेवन लाख का। एंड यहाँ पे देखिए एक्सपेंसेस में आप जब एंटर प्रेस करेंगे तो जो हमारा फाइनेंस चार्जेस लगा था वन थाउजेंड रुपीज़ का वो आपको शो होगा एंड राउंड ऑफ का आपको दोनों शो होगा। एंड सेल अकाउंट में आप देखेंगे तो हमने सेल किया है सेवन पॉइंट ज़ीरो फाइव लाख का। एंड क्लोजिंग स्टॉक हमें यहाँ पे शो हो रहा है, जो हमारा क्लोजिंग स्टॉक बचा है one point eight five lakh around का बचा हुआ है। तो इस टाइप से आप अपने बैलेंस शीट को एनालाइज कर सकते हैं, देख सकते हैं कितना आपने सेल किया, कितना आपने परचेस किया, कितना आपका कैपिटल अकाउंट है, सारा एनालाइज आप कर सकते हैं। अब चलिए गो टू में चल के हम देख लेते हैं जीएसटी रिपोर्ट्स को एनालाइज कर लेते हैं। तो जीएसटी रिपोर्ट्स एनालाइज करने के लिए आपको गो टू पे क्लिक करना होगा। गो टू पे क्लिक कर लेते हैं एंड सबसे पहले हम देख लेते हैं सेल वाली को देख लेते हैं। जी एस टी आर वन में हम सेल का जो है वो रिपोर्ट देखते हैं। यहाँ पे डेट आप चेंज कर लीजिए। डेट चेंज करने के बाद आपको यहाँ पे एंट्री शो होगी। देखिए जो हमने एंट्रीज की थी बी टू सी स्मॉल में आपको शो होंगी, तो वो सारी एंट्रीज आपको यहाँ पे शो हो रही हैं। जी एस टी आर टू में आप जाएंगे तो परचेज वाली एंट्रीज आपको शो होंगी। डेट आप चेंज कर लीजिए। डेट चेंज करने के बाद आपको यहाँ पे एंट्रीज शो होंगी। देखिए बी टू बी इनवाइसेस में आपको एंट्रीज शो हो रही हैं। तो इस टाइप से आप अपने सेल की एंड परचेस की जो एंट्रीज है वो देख सकते हैं।
अब G S T R three B हम ओपन कर लेते हैं। G S T R three B को भी एनालाइज कर सकते हैं। आपकी कितनी टोटल आउटवर्ड एंड इनवर्ड है वो आपको यहाँ पे शो होंगी। तो यहाँ पे देखिए आपको आउटवर्ड सप्लाई शो हो रही है and eligible I T C show हो रहा है। तो सारी डिटेल आपको यहाँ पे शो हो रही है। तो इस टाइप से हमने देखा कि कैसे हमें कम्प्लीटली बाइक शोरूम की अकाउंटिंग को मेंटेन करना है, कैसे हमें लेजर्स क्रिएट करने हैं, कैसे हमें स्टॉक ग्रुप क्रिएट करना है, कैसे हमें सेल्स की एंट्री करनी है, परचेस की एंट्री करनी है, कैसे हमें कैश में अगर हमने सेल किया है तो उसकी एंट्री हमें कैसे करनी है। तो इस टाइप से आप भी इजीली बाइक शोरूम की अकाउंटिंग को मेंटेन कर सकते हैं।
डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेकआउट करना ना भूलिएगा, वहाँ मैं अपने टैली से रिलेटेड एंड अकाउंट से रिलेटेड मैक्सिमम वीडियोस के लिंक प्रोवाइड कर देती हूँ। आप चाहें उन सारे वीडियोस को वॉच आउट कर सकते हैं, वो सारे वीडियोस आपके लिए हेल्पफुल होंगे। आप चाहें तो मेरे चैनल को सर्च भी कर सकते हैं। मेरे चैनल का नेम है Suman Education hub and मैंने अपने चैनल पे प्लेलिस्ट भी बना ली है, आप प्लेलिस्ट पे जाके वॉच आउट कर सकते हैं। देखिए प्लेलिस्ट क्या होता है मैं आपको बता देती हूँ। प्लेलिस्ट में क्या होता है, किसी भी एक पर्टिकुलर टॉपिक से रिलेटेड जितने भी वीडियोस मैंने बनाए हैं उन सारे वीडियोस को मर्ज करके मैंने प्लेलिस्ट बनाई है। तो आप किसी भी एक पर्टिकुलर टॉपिक को अगर सर्च कर रहे हैं तो उससे रिलेटेड सारे वीडियोस आपको एक प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। तो आप जाके प्लेलिस्ट वॉच आउट कर सकते हैं एंड मेरे चैनल को सर्च कीजिएगा, Suman Education hub मेरे चैनल का नेम है। टैली से रिलेटेड छोटे से छोटे एंड बड़े से बड़े टॉपिक्स को कवर करने की मैंने अपने वीडियोस में कोशिश की है, स्टिल कर रही हूँ एंड इन फ्यूचर में भी मैं करती रहूँगी। बस आप सभी लोग का साथ एंड सपोर्ट मुझे चाहिए। I wish ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही है। अगर हेल्पफुल रही है तो एक छोटा सा काम करते हुए जाइएगा, मेरे चैनल को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you.